आज सहीत दिवस है, आज ही के दिन लहावर में सरदार भगत सिंग और दो और उनके साथ ही फांसी पर चढ़ाए गए थे, उनको फांसी पर चढ़ना था 24 तारीक को, लेकिन एक दिन पहले लोगों के उग्रु होने के कारण, राजगुरु और सुकदेव भी उनके साथ थे, लोगों के उग्रु होने के कारण, एक दिन पूर्वी, एक दिन में बारे घंटा पूर्वी उनके फांसी पर चढ़ा दिया गया, और फांसी पर चढ़ने के बाद, पीछे के दरवाजे से, उनका लास, मने, उनका वो शरीर लेल जाया गया, और रावी के तट पर, जब द दाहसंसकार किया रहा था, इसी बीच लोगों का एक समूम, वहाँ पोहुचा, अंग्रेज छोर के भाग गया, और उनको हिंदू रीती के मताविक, संत्रलज नदी के तरफ पर ले जाके, उनका दाहसंसकार किया गया, ये, हम इस बात से कत्त ही सहमत नहीं है, कि देदी सुतंत्र होने के लिए, अनेका अनेक कुर्वानिया देनी परी, अनेक लोगों को फासी पर चढ़ना परा, अलेक अनेक लोगों की मिर्टु ही, हम इस बात से सहमत नहीं है, और हम तो दिनकर जी की उन पंक्तियों को आप याद करते हैं, कि कलम आज उनकी जैबोल, कलम आज उनकी जैबोल, जलास्तियां बारी-बारी, छिटकाई, जिन्ने-चिनगारी, चट गए जो पुन्यवेदी पर लिये बिना घरदन का मूल, कलम आज उनकी जैबोल, उनने कलम से उन सहीदों को जैकार मनाया, जैकार बोला, हम हिर्दत से आभारी हैं, उन सहीदों के इन इस बद्रा कुमारी चोहान ने जब पूछा कि बीरों का कैसा हो बसंद, तो उसके जबाब में आ रहा ही हिमाले से पुकार उद्रदी करस्ता बार-बार, प्राची पच्छिन बुनावा पार, सब पूछ रहे हैं दिख दिखंत, बीरों का कैसा हो बसंद, तो भगर सिंग ने बता दिया, कि बीरों का कैसा होगा बसंद, और बता दिया, अब तब हम लोग यह कहते हैं, कि सहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर वरस मेले, बतन पर मरने वाले का यही बांकी निशा होगा, और मैं क्या कहूँ, राम परसाद बिस्मल के रहे हैं, पंक्तियां याद कीज अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना, बाद रूए कातिल में है, यह तो लम्बी कविता है, लेकि इस तरह से उन लोगों ने अपनी भावना, अपने हिर्दय की भावना की विवर्टि की थी। इसके लिए किताब में भी विव्वक्ति नहीं दी आ सकती है, आज हम उन सहीदों को सिρχप नमन करके हम अपनी स्रधा की विवक्ति करते हैं, ऐसे उनने जो किया वो कई कितावों में, कई दिनों तक, मातर 23 वरम जी है, और 23 वरम में उनने जो कर दिया, भावनाओं में, कर् कुछ दिनों तक याद रखेगा यह जुग जुग तक लोग याद करेगा और दाबाया पर आइकन हमारे वीडियो सबसे पहले देखने की